नमस्कार जै जोहार बहुत स्वागत आपके साथ मैं हूँ ललित प्रजापती लेकिन मेरे साथ एक बेहद खास महमान है बहुत सारे उनके परिचाय है किसान से केंद्रिय मंतरी तक का सफर पंच से लेकर सबसे बड़ी पंचायत जो लोगों के लिए काम करती है अब उनके प स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में ही इस वक्त पहुंचे हुए हैं पूरी कारे प्रणाली को उन्होंने देखा है बारीक से कैसे हम लोग काम करते हैं खबरे कैसे आती हैं तो सफर को लेकर भी मैं तोकन साहु साहब आपसे बात करना चाह रहा हूं सबसे पहले तो किस तरह से जानकारी मिली कि भी जिम्मेदारी मिलने वाली और वो भी केंद्री मंत्री की या सीधे बुला लिया फिर जानकारी मिली लली जी मैं आपके माध्यम से News 18 के माध्यम से सभी दर्सकों को नमन करता हूं आप सबको जय स्री राम जैसा कि लली जी ने पूछा तो ये मुझे हमारे संग्ठन के द्वारा सूचना मिली कि पीम की निमास में पहुंचना है साड़े ग्यारा बजे सबसे बड़ी बात यह है कि लगातार जैसे बनदा बनाया गया था और ये बात सही भी है ग्राउंड पर आगर आप जाकर देखें कि मकान नहीं बन रहे हैं प्रधान मंत्री आवास योजना का लाब नहीं मिल रहा है बीजेपी ने से बड़ा मुद्दा बनाया और अब तोखन साहू साब के पास वही जिम्मेदारी है कि वो उसी काम को बहुत तेजी से आ हैं यह यह इसी देख को लेकर कि हम सब लोग काम करते हैं अठारा लाख हवास 36 गड़ में रोक करके रखे थे भूपेश सरकार के द्वारा और यह प्रमारित था कि सरकार के द्वारा अपने हिस्से किरासी नहीं देने के कारण गरीबों को वंचित रखा गया था और हमारे गोशन पत्र में हमने संकलप पत्र में हमने कहा कि यदि हमारी सरकार बनती है तो हम इसके सुक्रिती दिलाएंगे और सरकार बनते ही हमारे माननी विश्णोदेव जी के सरकार के द्वारा अठारा लाख आवास सुक्रित करके करने के बाद वो अपने निवास पर गए हैं त तो इसका लाब 36 की जन्ता को और पूरे देश की जन्ता को मिलेगा और ललित जी मैं आपके मांधम से पूरे देश स्वासियों को बताना चाहूंगा कि माननी हमारे देश की यसस्ट प्रधान मंद्रे जी तीशरी बास सबत लेने के बाद सबत लेने के तुरंत बाद है और एक बात और भी है कि मैं यह भी आपसे जानना चाहर हूं थोड़ा सा पीछे हम लिए चलेंगे यह बात आई दो हजार जो जब तेईस के विधान सभा चुनाओ थे मतब सारे समीकरण फेल हो गए खुद किसी को समझ नहीं आ रहा था हलका सा एकदम वोटिंग काउंटि कि बात करने वाली सरकार वह खारिच क्यों कर दी गई और बहुत प्रचंड तरीके से खारिच कर दी गए कांग्रेस की सरकार जाने का सबसे बड़ा जो कारण है यह नर्वा गर्वा गुरुवा बारी यह अपने को यह दिखाने के लिए 36 गड़िया थे गेरी चड़ की दि चतीज गड़ में कोईला घोटाला रेद घोटाला सराब माफिया यह माफियाओं का प्रदेश बन गया था पूरा चतिज गड़ और तो और चतिज गड़ में पीएस्टी जैसे संस्था में घोटाला इनके द्वारा किया गया अनेग ऐसे उदारन हैं जिसमें ये सरकाल लिपतर ही गोटालों में लिपतर ही इनकी सरकार बंदी है तो सराब बंदिया होगी विरुजगारी भत्ता देंगे पंदरा सुरुप्य हमारी मताओं बहनों के लिए पेंसन देनी की बाद इनकी गोशना पत्तर में कहा गया था दो साल की बोनस रासी हम देंगे ऐसा इनकी गोशना पत्तर में कहा गया था पिछले दो साल का जो बगाया बोनस रासी किसानों को दिया गया यह सब जगा फेल ही हुए इसलिए 36 गड़ की जंता को लगा कि ये सरकार तो जूट भोल करके इस सत्ता में आ गया है इसलिए 36 गड़ की जनता इनको देख चुकी थी 5 साल तक कि विकास के नाम पर कहीं पर कोई ने जीरो उसी का खामियाजा इतनी बुरी हार के रुप में नहीं हैं और ये जो नर्वा घुरुआ गुरुआ बनवा भी रहे थे ना ये केंदर सरकार की पैसे को नाम बदल कर कि अ एक रुपया जो इनका स्लोगन था नर्वा घुरुआ उस पर भी सरकार एक रुपय स्टेट गर्मेंन का ये लोग खर्चनी कर रहे थे आपके पैसे का अपने नाम से इस्तमाल और अपनी वावाई को लूट ले ना अपनी वावाई एक और बड़ी महतुकून बात है जैसे कि आपने इसका जिक्र भी किया कॉंग्रेस सरकार का आपने जिक्र किया बात वो बेटियों के सम्मान की कर रहे थे लेकिन जब राधि का खेड़ा ने लगा और फिर वो आपकी पार्टी में हैं तेखिए कांग्रेस पार्टी कभी भी महिलाओं का सम्मान नहीं कर सकती केवल कहने के लिए भारती जंदा पार्टी की सरकार ने का हम माननी विश्नोडीय जी की सरकार ने 46 घर में आप देखें कि मातारी बंदने क के सरकार आने के बाल मोदी जी के सरकार ने माताओं के लिए जो काम के हैं आने वाले दो होजार उनतीस में हमारी माताओं बहने वह भी सांसत और विधायक चुन करके जाएंगी ये संबान देने का काम मोदी जी के सरकार भारती जंदा पार्टी के सरकार कर सकती है जी जी आप एक और बड़ी महतुपून बात है कि चुकि जब यह जिम्बदारी मिली तो हम लोग खुद भी बहुत सारे नाम चला रहे थे उन्हें आप फ़ला जगा से केंद्र में मौका मिल जाएगा यहां से केंद्र में मौका मिल जाएगा पर मौका आपको मिला इस से पहले भी जैसे डॉक्टर रमन सिंग केंद्री मंत्री रहे हैं दिलिप सिंग जूदेव साब केंद्री मंत्री रहे हैं तो अब उसी परंपरा को आगे बढ़ाना बहुत बहतर तरीके से आगे बढ़ाना तो कैसे अलग और और मजबूती के साथ आप काम करेंगे कि ओ लकीर को थोड़ा औ कि वहिया हम ओट आपको ही देंगे मोदी जी की ही सरकार बनेंगी और पहले से ज्यादा ओट से आप जित करके आओगे इतना सने इतना प्यार मिला मानेनी मोदी जी के टीम में सामिल हो करके राज्य मंतरी के रूप में, सहरी आवास मंतरी के रूप में मुझे जिम्मेदारिया मिली है मैं आपके माध्यम से कहना चाहूंगा कि जो विश्वास मानेनी मोदी जी और भारती जनता पार्टी के द्वारा मेरे उपर किया गया है मैं पूरी निष्ठा के साथ पूरी इमानदारी के साथ पूरी महनाता और पूरा परिश्रम करके करूँगा मैं भारती जन्ता पार्टी का सिपाही हूँ और मैं आपको बताना भी चाहूँगा कि मेरी जो जीवन यात्रा है मैं अखिल भारती विद्धार्थी परिश्द में काम करते करते यदि निर्वाचन की प्रिक्रा को कहूँ तो 33 ग्राम पंचायत में मैं पहले पंच बन गया तो मैं नीचे की इगाई से हाँ पर पहुंचा हुआ विश्री हूँ चोटी एकाई से मैं काम करते करते आ रहा हूँ तो मैं पूरी उर्जा के साथ पूरी निस्ठा के साथ काम करूंगा और मेरे लिए परिवार के लिए और गवरव की बात है की पूरे देस के लिए काम करने का सफो भागन Yay बिल्कुल आचा मैं एक एक तस्वीर हमने लगाता है आपको दिखाई है कि आप सब को बुलावा आया चाय के लिए बुलावा आया और मैं देख रहा था कि प्रदान मंत्री जी के हाथ में माइक है तो ऐसा लग रहा था हो क्लास ले रहे हैं सब समझा रहे हैं तो चुकि कि यहां सबा देख रहे हैं आदे गंटे बाद पता चलता है वह फलाने प्रदेश की दूसरी जगा सबा क्या वह आप लोग को ब्रीफ कर रहे थे उस दिन जी माननी मोदी जी की जो काम करने के जो तरीका है जो धंग है हम सब ने देखा है कि वह कभी विश्राम करते नहीं कभी छुटी लेते नहीं काम करने का जो जुनून है जो सिखना चाहिए हम सब को माननी प्रधान मंतरी जी से सिखना चाहिए कभी रुकते नहीं कभी ठकते नहीं और जिस काम को करने की वह बीड़ा उठाते हैं हो करके रहते हैं हमारे वह प्रणा पुंज है और प्रणा हम कि विगत 10 साल में, हिंदुस्तान में, अनेक जन कलनाडकरी योजनाओं के माध्यम से लोगों के जीवन को समारने का काम मोदी जी की सरकार के द्वारा किया गया है। चुकि अब NDA है, लोग और साथ में भी हैं, तो सरकार इसी तरह से बड़े और कड़े फैसले लेगी, या जैसे हमने देखा है, कॉंग्रेस की सरकारों में, बड़ा सोच के फैसले लेना, दबाओ की राजनीती, कॉंग्रेस के शाषनकाल में हमने देखी, आपको लगता है NDA की इस से अलग है, और कड़े और बड़े फैसले जारी रहेंगे, देखी, ये कांग्रेस पार्टी और भारती जनता पार्टी में जमीना आश्मान कंतर है, भारती जनता पार्टी के प्रतेक कारकरता, सिर्फ इसी देज से काम करते हैं, कि तेरा वहिभाव अमर रहे मा, हम इस देज के लिए काम करते हैं, पहले भी NDA की सरकार थी, दूसरे टर्म भी NDA की सरकार थी, अब भी NDA की सरकार है, विपक्ष को कोई मौका मिलने वाला ही नहीं है, इसलिए भारती जनता पार्टी और NDA की सरकार पूरी इमानदारी के साथ इस देज के लिए काम करेगी, इ इस थाफित करने काम मोदी जी की सरकार किये हैं और उसी रबतार से बारती जंदा बाड़ी और एक बड़ी बात निकल कर सामने आ रही है कुछ दिनों से इस बात निकल कर सामने आयी चुकि छतीजगर में आरसस ने बहुत काम किया है और मिशनरीज के खिलाफ धर्मांतरन गल अग्वत सहब भी आए उन्होंने का कि हैंकार नहीं करना है इस तरह से बयान है तो क्या आरेस्स बीजे पी के बीच सब कुछ ठीक ठाख है या यह सिर्फ कयास हैं अफवाहें हैं आपको क्या लगता है किसी के साथ कोई भी प्रगार की कोई बात नहीं है कोई भी बात नहीं ह ब्रजमुहन अगर्वाल की बड़ी उम्मीदें थी कहा जा रहा ब्रिजमोहन अगरवाल जी दावेदार भी और बड़े सीनियर भी हैं पर उन्हें ना मौका देते हुए अचानक से तुखन साहू सापको मौका दिया गया तो क्या ये अंदर खाने कहीं चुनौपती तो नहीं बन जाएगा आपके लिए या मिलकर काम किया जाएगा तेकि भ पार आसिरवाद मुझे पहले भी मिलता रहा है अब भी मिलेगा और मैं अपने सभी वरिष्णेताओं के मार्ग दर्सन में चत्तिजगर का गवरोबढ़े हमारे विलासपुर का गवरोबढ़े और देश के लिए काम करना है अपने सभी वरिष्णेताओं के मार्ग दर्सन चत्तिजगर के हमारे सभी भाईयों के तरफ से बहुत-बहुत धन्यवाद और मैं आपको और ललिज जी न्यूज 18 के माध्यम से हमारे प्रसांद जी बहुत चिंता कर रहते कि भया जाना है मैं आया हूँ प्रसांद भाई देख रहे होंगे और मैं निविदन करूंगा न्य बहुत धन्यवाद और यहां एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं